आज हम लोग बनाएंगे बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस street style tawa pulao. ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। चलिए इसे बनाते हैं। तवा पुलाव बनाने के लिए हम लोग लिए हैं ये आधा किलो के करीब गोभी है, फूल गोभी, इन्हें बारीक बारीक कट कर लिए हैं। इसमें ही हम लोग तीन प्याज लिए हैं बारीक कटी हुई। इसमें ही टमाटर लिए हैं तीन बारीक कटी हुई। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, चावल को अच्छी तरह से धो लेंगे। ये मैं पाँच से छः लोगों के लिए बना रही हूँ, इसलिए कम से कम तीन प्लेट चावल ली हूँ। आप चाहे तो ज़्यादा या कम भी ले सकते हैं। सबसे पहले क्या करें, चावल को अच्छी तरह से पानी डालकर धो लें। हमारी जो चावल है ये धोकर हो गया है। उसके बाद में हमको चावल को पकाना है। उसके लिए क्या करें, गैस में एक बर्तन रखे, बर्तन में पानी डाले, पानी को अच्छी तरह से गर्म कर ले। देखिए मैं पहले ही पानी रख दी थी, पानी अच्छी तरह से गर्म हो गया है। गर्म पानी में नमक डालें। ये मैं एक से डेढ़ टेबल स्पून के करीब नमक डाल रही हूँ। नमक डालने के बाद में इसमें ही हम लोग जो धोकर रखे हैं ना चावल, वो चावल को डालें और सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए कम से कम चावल को एट्टी टू नाइन्टी परसेंट अच्छी तरह से पका लेना है। ये देखिए हमारे जो चावल है अच्छी तरह से पक गया है। आप हाथ से दबा कर देख सकते हैं आपकी चावल पकी या नहीं। हमारे जो चावल है वो अच्छी तरह से पक गई है। इनकी पानी और चावल को क्या कर ले, अलग कर ले। पानी और चावल को अलग करने के लिए मैं क्या की हूँ, एक छलनी ली हूँ। ये स्टील की छलनी है, आप चाहे तो कोई भी छलनी ले सकते हैं। ये देखिए इस तरह से इसमें ही चावल डालें और पानी और चावल को देखिए इस तरह से अलग कर ले। चावल और पानी को अलग करने के बाद में ये जो चावल है इसको अगर हम ऐसे ही रखेंगे तो क्या होगी, चावल के गट्ठे बनने लगेंगे और चावल की कुकिंग प्रोसेस स्टार्ट ही रहेगी, मतलब कि चालू ही रहेगी। इसलिए क्या करें, इन्हें एक दूसरे थाली में या फिर बड़े बर्तन में पलट ले और इन्हें अच्छी तरह से फैला ले। देखिए इस तरह से फैलाना है ताकि हमारे जो चावल है वो अच्छी तरह से खिले खिले बने। उसके बाद में हम लोग तवा पुलाव बना रहे हैं, इसलिए हम लोग, मैं क्या की हूँ, एक बड़ा तवा ली हूँ। आप चाहे तो छोटा तवा भी ले सकते हैं या फिर आप नॉर्मल आप अपने कढ़ाई में भी बना सकते हैं। मुझे स्ट्रीट का थोड़ा फ्लेवर देना है, इसलिए क्या कर रही हूँ, इस तरह से बड़े तवा में बना रहे हैं। इससे बनाने से क्या होती है, इसका जो स्वाद है वो दुगना बढ़ जाती है। आप चाहे तो अपने सादा कढ़ाई में भी आप घर में बना सकते हैं। सबसे पहले कढ़ाई को अच्छी तरह से क्या कर ले, गरम कर ले। गरम कढ़ाई में तेल डाले, तेल को भी अच्छी तरह से गरम कर ले। गरम तेल में ये अदरक है बारीक कटी हुई, इन्हें डालें। आप चाहे तो इन्हें स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इसमें ही बारीक कटी हुई हरी मिर्ची है, ये कम से कम पाँच से छः हरी मिर्ची है, इन्हें डालें। हरी मिर्ची डालने के बाद में हरी मिर्च को अच्छी तरह से पका ले। उसके बाद में इसमें ही ये अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट है, इसे डालें और पेस्ट को अच्छी तरह से पका ले। ये देखिए इस तरह से पकाना है। उसके बाद में इसमें ही प्याज डालें और प्याज को भी अच्छी तरह से भून ले। कम से कम एक से दो मिनट प्याज को हल्का ब्राउन होने तक भूनना है। ये देखिए हमारी जो जो प्याज है वो अच्छी तरह से भून चुकी है। इसमें ही टमाटर डालें, ये बारीक कटी हुई टमाटर है, इन्हें डालें। टमाटर डालने के बाद में टमाटर को अच्छी तरह से एक से दो मिनट पका लें। ये देखिए एक से दो मिनट हो गया है, हमारे जो टमाटर है लगभग पक गई है। इसमें ही लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और स्वादानुसार नमक डालें और सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए फिर से कम से कम एक से दो मिनट पका लें। दो मिनट के बाद में देखिए हमारे जो टमाटर है उससे कितने अच्छी तरह से तेल छूटने लग गया है, मतलब कि हमारे जो टमाटर वो अच्छी तरह से गल गई है, पक गई है। उसके बाद में इसमें ही क्या करना है, हम लोग जो गोभी काट कर रखे हैं वो गोभी को डालें। आप चाहे तो गोभी को पहले पका भी सकते हैं, पका के भी गोभी डाल सकते हैं। मैं कच्चा गोभी डाल रही हूँ। गोभी डालने के बाद में इन्हें कम से कम तीन से चार मिनट अच्छी तरह से मिक्स करते हुए पका लें, क्योंकि ये कच्चा गोभी है तो इसको पकने में थोड़ा टाइम लगता है। अगर आप पके मतलब कि पकाए हुए गोभी डाल रहे हैं तो क्या करें, एक से दो मिनट अच्छी तरह से इन्हें मिक्स करके पका लें। उसके बाद में इसमें ही हम लोग मटर डाल रहे हैं। ये बॉईल किया हुआ मटर है। पहले मैं पाँच घंटा पहले इन्हें भिगो दी थी, भिगो कर बॉईल की हूँ और ये मटर को डालें। मटर ऑप्शनल है, लेकिन इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है और बहुत ही अच्छा खाने में लगती है, इसलिए डाल रहे हैं। मटर को डालें। इसमें ही ये बॉईल किया हुआ तीन से चार आलू है। आलू को हम लोग बारीक काट लिए हैं और ये आलू को डालें। आलू और मटर डालने के बाद में सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए कम से कम एक से दो मिनट पका ले। ये देखिए हमारी जो सारी चीज़ें कितनी अच्छी तरह से पक गई है। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से पकाने के बाद में इसमें ही ये एवरेस्ट शाही बिरयानी मसाला है। आप चाहे तो इस मसाले को स्किप कर सकते हैं या फिर इसके बदले में आप कोई भी मसाला डाल सकते हैं, जैसे शाही चिकन मसाला डाल सकते हैं, एवरेस्ट मसाला डाल सकते हैं, मैगी मसाला डाल सकते हैं, पास्ता मसाला डाल सकते हैं। आपको जो भी फ्लेवर देना है ये चावल में, वो फ्लेवर के मसाला डाल सकते हैं। मैं ये एवरेस्ट शाही बिरयानी मसाला डाल रही हूँ। मुझे बिरयानी का जो थोड़ा फ्लेवर देना है इसलिए मैं ये मसाला डाल रही हूँ। आप चाहे तो ये मसाले को स्किप भी कर सकते हैं। बिना मसाले के भी आप बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अच्छा ये पुलाव बना सकते हैं। ये मसाला डालें और सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर ले। देखिए इस तरह से मिक्स करना है। उसके बाद में इसमें ही हम लोग जो चावल पका कर रखे हैं ना, वो चावल डालें। चावल को आधा डालें और आधा को हम लोग बाद में डालेंगे। हम लोग आधा इसलिए अभी डाल रहे हैं ताकि पूरा अगर हम लोग डालेंगे तो क्या होगी, हमको मिक्स करने में काफ़ी प्रॉब्लम होगी। इसलिए क्या करें, आधा चावल डालें और सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर ले। ये देखिए इस तरह से सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर ले। उसके बाद में हम लोग जो बाकी के चावल बचाए थे ना, वो चावल डाल ले और फिर से सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर ले। ये देखिए इस तरह से मिक्स करना है। हमारे जो पुलाव है, तवा पुलाव, ये लगभग पक गई है। आपके पास में छोटे तवा है तो क्या करें, थोड़े थोड़े चावल डाल के इन्हें अच्छी तरह से मिक्स कर ले। ये देखिए हमारी जो तवा पुलाव है कितनी अच्छी तरह से बनी है। इस वक्त आप चाहे तो हरी धनिया डाल सकते हैं। मैं हरी धनिया नहीं डाल रही हूँ, मुझे ऐसे ही ये बहुत ही अच्छा लगता है, मतलब इसका जो कलर है बहुत ही अच्छा लगता है, इसलिए मैंने नहीं डाल रही हूँ। आप चाहे तो डाल सकते हैं। गैस बंद कर दे और देखिए हमारी जो पुलाव कितनी अच्छी तरह से बनी है। इन्हें गर्मा गर्म ही आप रायता के साथ में, कढ़ी के साथ में या फिर करी के साथ में खाने के लिए सर्व कर सकते हैं। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और मैं बता दूं कि मुंबई में ये बहुत ही फेमस है।
मुंबई स्टाइल तवा पुलाव भी बोल, बोला जा सकता है इसे। इस तरह से आप बहुत ही टेस्टी तवा पुलाव बनाएं, खाएं। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगर आपको इस तरह से और भी स्ट्रीट फूड की रेसिपी चाहिए तो प्लीज़ मुझे कमेंट करें। धन्यवाद।